उद्धो ठाक्रियों राधित ठाक्रे की टेंशन बढ़ाने वाली खबर इस वक्त महराश्ट से आ रही है दरसल बॉलीबुट के दिवंगत एक्टर सुशान सिंग राजपूत की मैनेजर रही दिशा सालियान के देट केस में महरास्ट सरकार ने बड़ा फैसला लिया है राज के डिप्टी सियम देवेंद पर्नविस ने गुरुवार को एलान किया है कि दिशा सालियान के इसकी जांच स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम द्वारा कराई जाएगी आपको बता दे कि दिशा सालियान की 8 जून 2020 को मौत हो गई थी जिसके एक हपते बाद ही सुषान सिंग राजपूत की मौत हो गई थी जिसके बाद से ही कई बड़े सवाल खड़े हो रहे हैं आदित ठाकरे की इसमें क्या भूमिका थी इस पर बीजेपी ने कई बड़े आरोप लगाये थे बीजेपी के नेता नितेश राने ने इस पर गंभीर आरोप लगाते हुए सबूत पेश करने की भी बात कई थी एक बार फिर से उन्होंने ही इसमुद्य को उठाया है जिसके बाद ये फैसला महराश्ट सरकार के द्वारा लिया क्या है दरसल इस मामले पर बात करते हुए बीजेपी नेता नितेश राने ने नार्को ठेस्ट की भी बात कर दी नार्को टेस्ट होना चाहिए आधित ठाकरे का इस मामले में ये मांग उठाई थी बीजेपी के नेता नितेश राने ने जो के बिधायक हैं क्या कुछ उन्होंने कहा था ये सुनिये उसके बाद आपको बताते हैं देवेंत पर नविस ने क्या कुछ कहा है सदन में इसको लेकर दिशायन सालियान के संग केस के बारे में गर्ल राहूल शेवाले जी ने जो खासदार है उन्होंने सांसाद है उन्होंने लोगसवा में मांग की कि जो एईउ नाम का जो व्यत्ती है वो अधित ठाकरे है जिसने रिया चचतिनोधी को 44 कॉल किये हम लोग पहले दिन से बोल रहे हैं कि ये सुशान सिंग और दिशासालियान के केस में जिस मंतरी का involvement है जिस बारे में बिहार पुलीस ने भी रिपोर्ट तयार की है उसका नाम अधित्य ढाकरे का नाम बिहार पुलीस ने भी लिया था सुप्रीम कोट में भी इस बारे में में करेंशन हुआ था कि तभी के चीफ मिनिस्टर का बेटा उस केस में इन्वर्ड है ये सुप्रीम कोट का डॉक्यूमेंट है डॉक्यूमेंटर है ये तो इतना सब होने के बाद अगर सच्ची में सच बाहर आना होगा तो जैसे शर्दावाल करके मुर्डर के बाद आफताब का नार्को टेस्ट करने के बाद सच्चा ही बाहर आई वैसे ही दिशा साल्यान और सुषान सिंग राजपूत के केस के बारे में अधित्य ठाकरे की नार्को टेस्ट होनी चाहिए जिससे सच बाहर आएगा और दूद का दूद पानी का पानी हो जाए देवेन फर्नविस ने सदन में इस मामले पर बात करते हुए कहा कि इस मामले की जाच एसाइटी द्वारा कराई जाएगी ये जाच पूरी तरीके से निस्पक्षों की आपको बता दें कि बीजेपी और शुसेना जो शिंदे गुठ है उसके कई नेताओं ने इस पर सवाल की जाच कराने की मांग की थी वही पक्ष की नेता अजीत पवार ने इस पर बयान देते हुए कहा कि उनके पास जो जानकारी है उसके निसार दिशा सालियान की मौत को CBI ने एक हाथसा बताया था उन्होंने कहा कि दिशा के पिता भी दुखी है जिस तरह से उनका नाम लिय जाता है लेकिन वही पर देविन फर्ण नविस ने कहा कि जिस तरीके से इस पर CBI ने ये कहा था कि हम इस मामले की जाच सिर्फ और सिर्फ सुषान सिंग राज़पूत मामले से जोड़ कर ही देख रहे हैं इसमें हमने कोई क्लोजर रिपोर्ट नहीं दी है अब इसे देख गओर कर दफ़गई धिस अक्कोई रहे हैं, इसमें आज़ एकिरल्ड ओने केर दिए से पता हैं, इसमें आज़एत साथ हैं